कैसे हैं एवरीवन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। Welcome to my channel technical TM lab. तो आज हम बनाने लगे हैं college rule notebook interior. बहुत ही इजी है। उससे पहले जो है ना, अगर आप हमारे चैनल technical tm lab पर न्यू हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें। एंड आपने इस वीडियो को जो है ना स्टेप बाय स्टेप जो है ना देखना है और अच्छे तरीके से अपना जो है ना बुक्स बनाना सीखना है। बहुत ही ईजी है, ये बुक्स बहुत ज़्यादा सेल होती हैं amazon kdp पर। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने आ जाना है amazon kdp की जो गाइडलाइन है उसके ऊपर। आपने सर्च करके इस पेज पर आ जाना है जी set trim size bleed and margins, जहाँ पर आप डायरेक्टली जो है ना आ जाते हैं ये टाइप करके, ठीक है। तो नीचे जब आप आएंगे ना, यहाँ पर आपको कुछ साइज मिलते हैं। आप किसी भी साइज पर आप बुक बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, लो मतलब कि नो ब्लीड, विदाउट ब्लीड या ब्लीड बुक। तो आज हम जो बुक बनाने लगे हैं ना उसका साइज हम यहाँ पर जो है ना हम ब्लीड बुक्स बनाने लगे हैं तो हमें उसका कोई भी यहाँ साइज जो है ना ले लेते हैं। जैसा कि यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंट्स आपको साइज मिल जाते हैं बुक के, तो आप कोई भी यहाँ से जो है ना ले सकते हैं। तो हम इस साइज पर जो है ना बुक बनाने लगे हैं eight point six two five by eleven point two five. तो इस पर आज हम जो है ना बुक बनाएंगे। सिंपली आपने कैनवा को ओपन कर लेना है। कैनवा को ओपन करने के बाद आपने यहाँ पर आ जाना है जी कस्टम साइज पर। जब आप कस्टम साइज पर आएंगे ना तो यहाँ पर आपने इसको टाइप कर लेना। मेरा ऑलरेडी जो है ना टाइप है, तो यहाँ पर आपने इंचेस को सिलेक्ट कर लेना है। पहले यहाँ पर पिक्सल होता है, तो यहाँ पर आपने अपनी डायमेंशन को सेट कर लेना। कॉपी पेस्ट आप यहाँ से कर सकते हैं, यहाँ से आप इसको जो है ना कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर पेस्ट करने के बाद आपने क्रिएट न्यू डिजाइन पर क्लिक कर लेना है। तो ये आपके सामने एक जो है ना डिजाइन जो है वो क्रिएट होके एक टेम्पलेट आ जाएगा, जिसके ऊपर आपने अपना बनाना है पेज। तो बहुत इजी है, सिंपल सा है। अगर आप बना लेते हैं तो आप आगे पब्लिश करें kdp पर, तो इंशाल्लाह आपकी जो है ना इससे अर्निंग भी बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन इसके कवर और इनके अंदर कुछ जो है ना चीज़ें आपने समझनी है, देखनी है, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर आने के बाद आपने क्या करना है, ये टेम्पलेट जब आपके पास इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा तो आपने जस्ट यहाँ पर लिखा होता है कैनवा के ऊपर फाइल, होम फाइल, फाइल के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर नीचे आना है जी व्यू सेटिंग के ऊपर। व्यू सेटिंग के ऊपर आने के बाद आपने जो है ना शो रूल्स एंड गाइड्स इस पर आपने क्लिक कर देना, या आप शिफ्ट प्लस आर भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने जो है ना इसको क्लिक कर इस इसे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये जो है ना इसकी ट्रिम लाइन जो आपने यहाँ से कट करनी है वो सारा सिस्टम यहाँ पर शो हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या करना है कि यहाँ पर आपने कुछ चीज़ें जो है ना सेट करनी है, क्योंकि जो हमारा पेज होता है ना वो ट्रिम होता है, तो इसलिए आपने यहाँ पर कुछ चीज़ें सेट करनी है। आपने इस ऊपर वाले पर जब ले जाना है ना कर्सर, तो इस तरह का आपको जो है ना एरो जो है ना दिखाई देगा। तो आपने यहाँ से जस्ट आपने नीचे ले आना है, क्योंकि ट्रिम साइज जो है ना उससे नीचे आपने ले आना है। आपने ले आना है जी 1.5 के ऊपर यहाँ पर, ठीक है, 1.5 के ऊपर सात डायमेंशन शो हो रही है। तो एक और आपने इसी तरीके से जो है ना यहाँ से नीचे ले आना है जी, ये लाइन आपने नीचे ले आनी है। 10.6 के ऊपर आपने इसको रखना है। 10.6, मैं यहाँ पर 10.6 कर लेता हूँ जी, आपको साथ जो है ना नज़र आ रहा होगा 10.6, तो ये 10.6 हो गया। तो अब आपने क्या करना है, आपने जब ये दोनों चीज़ें सेट कर लेनी है तो आपने यहाँ पर आ जाना है जी एलिमेंट्स पर। एलिमेंट्स पर आने के बाद आपने यहाँ से क्लिक करना है और यहाँ से इस जो है ना, यहाँ से आप कोई भी ऊपर जो है ना लाइन जो है ना सर्च कर सकते हैं, एरो सर्च कर सकते हैं। तो ये वाली लाइन जो है ना आपके सामने ओपन होगी। तो इसको आपने जो है ना यहाँ से क्लिक करके इस तरीके से आपने इसको जो है ना अपनी बुक के पेज के बराबर कर लेना है। दोनों कोनों से आपने इसको पकड़कर इस तरीके से आपने जो है ना इसको दोनों साइड के से मैच कर देना है। और उसके बाद आपने इसकी जो है ना लाइन को आपने यहाँ पर क्लिक करना है। तो यहाँ से आपने ऑन करके यहाँ से आपने लाइन जो है ना इसको आपने कम कर देना, छोटी सी जो है ना ब्रीक सी आपकी लाइन शो होना होना शुरू हो जाएगी। उसके बाद आपने इसको ऊपर ले आना है यहाँ पर। और आपने क्या करना है कि इस लाइन को आपने कर, कर लेना है कंट्रोल डी, ठीक है। आपने अपने कीबोर्ड से कंट्रोल डी करके आपने ट्वेंटी थर्टी वन दफ़ा जो है ना, यानी इकतीस दफ़ा आपने इसको जो है ना पेस्ट करना है। कंट्रोल डी जब आप प्रेस करेंगे ना तो आपकी लाइन ऑटोमेटिकली आना शुरू हो जाएगी। तो आपने इसे प्रेस करते जाना है। तो प्रेस करने के बाद आपने क्या करना है कि कंट्रोल आपने ए कर लेना है जी। कंट्रोल ए करने के बाद आपने यहाँ पर जाना है जी ऊपर पोजीशन में। पोजीशन में जाने के बाद आपने नीचे आना है, फुल नीचे, ठीक है। यहाँ पर आपने टाइड अप पर क्लिक कर देना है। टाइड अप पर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से जी इसको पकड़ लेना है।
और यहाँ से भी आपने इस कोनों को पकड़कर इन लाइंस के बराबर कर देना है। तो यहाँ से आपने पकड़कर इसको जो है ना ले आना है जी सेंटर में। इस तरीके से आपने इसको जो है ना पेस्ट कर लेना है। पेस्ट करने के बाद आपने जस्ट इसको इस तरीके से जो है ना इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर जाना है जी फाइल पर। फाइल पर जाने के बाद आपने यहाँ से इसको कट कर देना है। तो इस तरीके से आपका ये जो है ना पेज क्रिएट हो जाएगा। तो फिर आपने यहाँ पर आना है सेम फाइल पर। फाइल पर आने के बाद आपने उसी पोर्शन पर जाना है, व्यू सेटिंग पर जाने के बाद आपने यहाँ पर जो है ना शो रूल्स एंड गाइड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से जो है ना एक लाइन पकड़नी है, ठीक है, इस तरीके से। इसको आपने वन अशारिया सिक्स पर ले जाना है, वन अशारिया फाइव पर ले चलते हैं, फोर पर रख लेते हैं क्योंकि तो यहाँ तक आपने इसको जो है ना रख लेना है। और उसके बाद आपने यहाँ से सेम इसी लाइन को पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद आपने इसको जो है ना इस तरीके से रोटेट करना है। रोटेट करने के बाद आपने यहाँ से जो है ना इसको ले आना है जी 90 डिग्री पर, 90 डिग्री पर। और इसके बाद आपने इस लाइन के ऊपर इसको ले आना है और उसके बाद आपने सेम वही प्रोसेस करना है जो आपने पहले किया है। यहाँ से आप ऑन करेंगे और यहाँ से आप वन पर कर देंगे। फिर आप जाएंगे जी फाइल पर एंड आपने व्यू सेटिंग पर जाना है। व्यू सेटिंग पर जाने के बाद इसको आप ब्लू लाइन को ख़त्म कर देंगे। तो ये आपका एक जो है ना पेज बन गया है। तो इस पेज को जो है ना आपने थोड़ी सी इस लाइन को हम नीचे कर लेते हैं जी, ताकि हमारे फुल पेज के ऊपर जो है ना आए। तो इस तरीके से तो ये आपका एक पेज जो है ना क्रिएट हो गया है। तो ये बहुत सिंपल है। और अब आपने क्या करना है कि इसके कम से कम मिनिमम आपने 120 पेज जो है ना क्रिएट कर लेने हैं। तो आपने यहाँ पर ऐड पेज पर क्लिक करते जाना है। सॉरी, यहाँ पर ऐड पेज पर आपने क्लिक नहीं करना, आपने ऊपर जो है ना यहाँ पर प्लस के आइकॉन पर आपने क्लिक करते जाना है और आपके पेज जो है ना वो ऐड होते जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपने टू पेज हो गए जी। इस तरीके से आपने इस पर क्लिक करते जाना है और आपके पेज जो है ना ऐड होते जाएंगे।
इस तरीके से हम जो है ना ऐड करते जाएंगे इसको। अगर हम इस तरीके से करेंगे तो ये काफ़ी हमारा टाइम लगता है, तो इसलिए आपने क्या करना है जी, यहाँ पर देखें हमारे 20 जो है ना पेज हो चुके हैं, तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे सामने जो है ना ये पेज इस तरीके से शो होंगे। तो ये 20 पेज हमारे क्रिएट हुए हैं, तो हमने यहाँ से क्या करना है कि इसको सिलेक्ट कर लेना है। इन 20 पेज को हमने सिलेक्ट करना है। इस तरीके से आपने 20 पेज को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपने इनको जो है ना कॉपी करना है, नहीं तो आपने जो है ना ऐड पेज पर क्लिक कर देना। तो इस तरीके से जो है ना ये आपके पेज आई थिंक इस तरीके से जो है ना होने चाहिए थे, लेकिन ये जो है ना ऐड नहीं हो रहा है। तो यहाँ से मैं देखता हूँ जी, अगर ये ऐड होते हैं तो कंट्रोल हम डी करते हैं जी, नहीं हो रहा है तो फिर हम दोबारा से, नहीं तो आप ये कर सकते हैं कि इसी तरीके से जैसे मैंने पहले किया है ना, तो आप सेम उसी तरीके से आप इनको ऐड कर सकते हैं। ये देखें ये ऐड हो चुके हैं, ठीक है, ये आ रहे हैं जी। तो अभी जो है ना ये मेरे ख्याल में नेट का इशू है, जिस वजह से जो है ना ये स्लो था सिस्टम। तो ये देख लें जी हमारे पेज जो है ना, तो फिर दोबारा से हम ऐड करते हैं। तो यहाँ से आप दोबारा से फिर जो है ना क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपने क्लिक करते जाना है और आपके पेज जो है ना वो ऐड होते जाएंगे। ये थोड़ा नेट का इशू है मेरे पास, इसलिए जो है ना ये इश्यूज आ रहे हैं। तो फिर हम इनको ऐड करते हैं जी। ऐड पेज पर आप क्लिक करेंगे तो ये ऐड हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपने क्या करना है कि 120 पेज जो है ना वो क्रिएट कर लेने। क्रिएट करने के बाद आपने सिंपली यहाँ पर शेयर पर क्लिक करके पीडीएफ के अंदर इनको डाउनलोड कर लेना है। तो ये था एक सिंपल वे जी, एक जो है ना college ruled notebook create करने का और उसका इंटीरियर क्रिएट करने का। तो इस तरीके से आप जो है ना इनको क्रिएट करके आगे अपने kdp पर पब्लिश कर सकते हैं विद इजी जो है ना मेथड। बहुत सिंपल है ये। पीडीएफ पीडीएफ के अंदर इसको जो है ना हम डाउनलोड कर लेंगे पीडीएफ प्रिंट के अंदर। तो आपने ये जो है ना 120, 130, 135 इस हिसाब से जो है ना आपने डाउनलोड करने हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं, 200 300 जितनी आप चाहें बुक्स के पेज जो है ना क्रिएट करवा सकते हैं यहाँ से फ्रीली कैनवा से। तो उम्मीद है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर तो करना बनता है, ठीक है। और एक एक कमेंट्स आपने लाजमी करना है। तो मिलते हैं जी अगली वीडियो में, तब तक।